सुप्रभात बच्चों। बच्चों, आज मैं आप सभी को घरेलू वस्तुओं के बारे में बताऊंगी। सबसे पहले मैं आप सभी को ये बता दूं कि घरेलू वस्तु किसे कहते हैं। तो बच्चों, जिन जिन सामानों का, वस्तुओं का उपयोग हम लोग घर में करते हैं, उसे घरेलू वस्तु कहा जाता है। आज मैं आप सबको बहुत सारी ऐसी घरेलू वस्तुओं को दिखाऊंगी और उसका नाम भी बताऊंगी जिनका प्रयोग हम लोग घरों में करते हैं। बच्चों, इस वस्तु का नाम है कप। इसको लिखेंगे कैसे, आइए बताते हैं। क प, कप। बच्चों, इस वस्तु का नाम है बिस्तर। अब बिस्तर कैसे लिखते हैं ये बताते हैं। व में छोटी ई की मात्रा वी, स, त, र, विस्तर। बच्चों, बिस्तर में स जो होगा वो पूरा नहीं बल्कि आधा होगा। देखिए, इसमें आप लोगों को दिख रहा होगा कि व में छोटी ई की मात्रा वी है, फिर आधा स है, फिर त र, विस्तर। इस वस्तु का नाम है बच्चों बाल्टी। बाल्टी किस तरह से लिखते हैं ये देखते हैं। ब में आ की मात्रा बा, आधा ल, ट में बड़ी ई की मात्रा टी, बाल्टी। बच्चों, यह है चम्मच। चम्मच को कैसे लिखेंगे ये सिखाते हैं। सबसे पहले लिखेंगे बच्चों च, आधा म, फिर पूरा म और च, चम्मच। बच्चों, इस वस्तु का नाम है घड़ी। घ, र में बड़ी ई की मात्रा री, घड़ी। बच्चों, यह है आईना। आईना कैसे लिखेंगे आइए बताते हैं। आ, छोटी ई, न में आ की मात्रा ना, आईना। बच्चों, यह है गिलास। गिलास किस तरह से लिखेंगे चलिए बताते हैं। ग में छोटी ई की मात्रा गी, ल में आ की मात्रा ला, स, गिलास। बच्चों, यह है झाड़ू। झाड़ू कैसे लिखेंगे चलिए सिखाते हैं। झ में आ की मात्रा झा, बड़ा र में बड़ा उ की मात्रा रू, झाड़ू। बच्चों, यह है चादर। चादर कैसे लिखेंगे? च में आ की मात्रा चा, द, र, चादर। बच्चों, यह है तकिया। त, क में छोटी ई की मात्रा की, य में आ की मात्रा या, तकिया।
बच्चों, यह वस्तु जो दिख रही है यह है थाली। थाली को कैसे लिखते हैं ये बताते हैं। थ में आ की मात्रा था, ल में बड़ी ई की मात्रा ली, थाली। तो बच्चों, ये सभी वस्तु जो मैं आप लोगों को दिखाई और उसका नाम जो बताई, ये सभी वस्तुएं क्या कौन सी वस्तुएं हैं? घरेलू वस्तुएं हैं। इन सभी का उपयोग प्रयोग हम लोग कहाँ पे करते हैं? घरों में करते हैं। तो प्यारे बच्चों, आप सभी इसे ध्यान से देखिएगा, याद कीजिएगा और इसे कॉपी में लिख लीजिएगा। तब तक के लिए मैं आप लोगों से विदा लेती हूँ। आगे के वीडियो में मैं कुछ नया लेकर आऊँगी। तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।